Hello and welcome to the knowledge source. तो WHO ने अभी एक न्यू क्राइटेरिया अभी इंट्रोड्यूस्ड किया है, जिसमें कि जो एयर क्वालिटी है उसको मेजर करने की जो पैरामीटर्स है उसमें कुछ चेंजेस लाए गए हैं। तो इस सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे कौन-कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं जिस, जिसको WHO ने इंट्रोड्यूस्ड किया है, इसका क्या मीनिंग हो सकता है और India के कॉन्टेक्स्ट में जिस तरीके के एयर polluted सिटीज़ हैं और स्पेशली हम साउथ एशिया में देखें तो इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है, इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे। But before starting this session I would like to say you can join through our Telegram channel and the Facebook channel, and don't forget to subscribe our YouTube channel also so that you can contribute a bit about the efforts we are providing to you. So अगर मैं बात करूँ यहाँ पे WHO ने कुछ नए stringent air quality guidelines provide किए हैं, जिसमें कि अगर बात करें हम lowering the recommended levels of pollutants, यानी कि जो pollutants की जो पैरामीटर है जिसके ऊपर ये नापा जाता है कि कहाँ पे या कोई कौन से ज्योग्राफिकल रीजन में कितने लेवल तक pollutants अवेलेबल हैं उस पर्टिकुलर एरिया में, तो उसके जो pollutants अगर क्राइटेरिया अगर पैरामीटर्स देखें तो उसमें कुछ चेंजेस WHO ने किया है। और इसमें यहाँ पे जो भी you know human की एग्जिस्टेंस के या फिर ह्यूमन की सर्वाइवल की जो एग्जिस्टेंस है उसको यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट कॉन्टेक्स्ट देते हुए WHO ने इसमें कुछ चेंजेस लाए हैं। अगर मैं बात करूँ अर्लियर जैसे एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ जो कि पार्टिकुलेट मैटर्स जो होता है PM2.5, जिसकी concentration पहले था कि 25 माइक्रोग्राम अगर पर cubic metre यहाँ पे 24 आवर तक कोई भी पीरियड तक यहाँ पे कोई भी पर्सन वहाँ पे रहता था या कोई भी अवेलेबल है तो उसको यहाँ पे safe माना जाता था। लेकिन अब WHO ने कहा है कि 25 माइक्रोग्राम पर cubic metre नहीं, यहाँ पे 15 माइक्रोग्राम यहाँ पे पर cubic metre जो है वो भी safe नहीं माना जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो क्राइटेरिया है pollutants की अवेलेबिलिटी को नापने के लिए या फिर अगर मेज़र करने के लिए, तो उसमें कुछ चेंजेस लाते हुए यहाँ पे WHO ने ये कहा है क्योंकि जो pollutants हैं उसकी concentration से बहुत ज़्यादा डेथ हो रही है पूरे वर्ल्ड में, जिसके चलते ये जो एरिया है या फिर जो पैरामीटर्स है उसमें चेंजेस लाए गए हैं। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे इस पूरे अगर क्राइटेरिया में जो चेंजेस लाए गए हैं, जिसके चलते अभी क्या होगा कि India की मेजोरिटी ऑफ द सिटीज जो हैं इस pollutants की जो क्राइटेरिया या पैरामीटर है उसके अंदर आ जाएंगे, जिसके चलते हमें क्या देखने को मिल सकता है कि जो भी इंडेक्सेस प्रोड्यूस्ड होंगी या फिर यहाँ पे पर एनुअली या फिर बाई एनुअली, उसमें देखने को हमें मिल सकता है कि जो number of cities coming under the pollutants या फिर पॉल्यूशन लीड सिटीज, उसमें हमें एक स्पाइक देखने को मिलेगा इंडियन सिटीज की कंट्रीब्यूशन में। इसके बाद अगर हम देखें यहाँ पे अभी जो रिवाइज जो डेटा, डेटा है इसमें आप देख सकते हैं कि अर्लियर जो रिवाइज डेटा था वो 2005 में इंट्रोड्यूस्ड हुआ था और अभी ऑलमोस्ट 16 इयर्स के बाद यानी 16 सालों के बाद ये फिर से रिवाइज्ड इसमें हुआ है। इसमें हम देखें अगर PM2.5 यानी पार्टिकुलेट मैटर 2.5, जो कि पहले जो 2005 की क्राइटेरिया थे कि एनुअल मीन जो है 10 माइक्रोग्राम पर cubic metre, और इसमें जो अभी चेंजेस हुआ है वो 5 की, यानी कि 10 से 5 यहाँ पे यानी कि इंट्रोड्यूस्ड हमें देखने को मिल रहा है। इसमें अगर हम 24 घंटे का मीन अगर निकालें तो 25 था पहले, उसको अब 15 किया गया है। पी एम टेन का अगर वह देखें हम तो 50 पहले था 24 आवर्स में और उसको अब 45 किया गया है। ओ थ्री का अगर देखें हम तो पहले जो पीक सीजन में यहाँ पे, यहाँ पे अगर देखें हम तो एन एस का मतलब है यहाँ पे कि नॉट सेट, जो पहले सेट नहीं किया गया था कि इसकी जो, जो क्राइटेरिया नापने की थी, उसमें हम ओजोन में देख सकते हैं कि अभी 2021 में इसको 60 लाया गया है, तो इसमें कहीं ना कहीं हमें देखने को मिल रहा है। इसके बाद अगर हम देखें एन ओ टू, यानी एन ओ टू का मतलब है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, इसमें अगर देखें हम 2005 में था 40 और उसको अभी इंट्रोड्यूस्ड किया गया है 10। इसके बाद सल्फर डाइऑक्साइड जो था वो 20, उसको इंट्रोड्यूस्ड किया गया 40। अगर कार्बन मोनोऑक्साइड देखें हम 24 जो अगर देखें 24 आवर मीन में, तो पहले यहाँ पे इसकी क्राइटेरिया सेट नहीं की गई थी, उसको अभी 4 पे लाया गया है। तो आप देख सकते हैं कि जो स्ट्रिंजेंट क्राइटेरिया जो सेट किया गया है WHO को ये मेजर करने के लिए एक बहुत ही अपलोडेबल टास्क है, जिस तरीके से air pollution से पूरे वर्ल्ड में हमें दे, देश देखने को मिल रही है। अगर हम India की देखें, India की जो national ambient air quality standard जो है उसमें इसकी बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसिज्म हमेशा से होती रही है, क्योंकि इस जो क्राइटेरिया WHO ने सेट किया था 2005 में, उससे भी कहीं ज़्यादा ये ऊपर स्टैंडर्ड जो अगर देखें यहाँ पे उसने सेट किया था। इसका मतलब ये है कि अगर देखें पी एम टू पॉइंट फाइव का जो अगर हम देखें 2005 में WHO का क्राइटेरिया था 10 का एनुअल अगर, और 25 का अगर देखें 24 आवर मीन, तो यहाँ पे अगर India का देखें तो यहाँ पे 60 था। तो ये कहीं ना कहीं एक, एक चिंताजनक, सॉरी यहाँ पे 40 था, तो ये एक चिंताजनक सिनारियो हमें देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम देखें पी एम टेन, तो यहाँ पे पी एम टेन आप देख सकते हैं कि 24 आवर में यहाँ पे 50 था, तो यहाँ पे India का 60 था। यहाँ पे एन ओ टू आप देख सकते हैं 40 एन ट्वेंटी फोर आवर्स में, और ये एस ओ टू यहाँ पे 50, एस ओ टू आप यहाँ पे देख सकते हैं 20। तो यानी जो क्राइटेरिया पहले स्टैंडर्ड स्ट्रिंजेंट अगर एक्शन लिया गया था WHO के द्वारा, उससे कहीं ना कहीं ज़्यादा अगर हम देखें स्टैंडर्ड की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा लो थी India में, और जिसके चलते हमें देखने को मिल रहा है कि जब India ने कई बार इंडेक्स अपने प्रोड्यूस किए हैं in terms of the majority of the cities coming under the polluted area, तो उसमें बहुत सारे सिटीज़ उसमें नहीं आती थी। इसका एकमात्र रीज़न था कि जो क्राइटेरिया India की है वो बहुत ही ज़्यादा वीक है, यहाँ पे कोई स्ट्रिंजेंट लॉज या फिर स्ट्रिंजेंट स्टैंडर्ड है पैरामीटर की नहीं सेट की गई थी। अगर हम देखें यहाँ पे, अगर आप देखें India में जो ये चेंजेज हुए हैं जो पैरामीटर्स की या फिर जो स्टैंडर्ड क्वालिटी नापने के लिए, तो इससे क्या होगा कि जो majority of the Indian cities हैं that will come under the polluted area. और इसमें अगर आप देखें यहाँ पे जो भी साउथ ईस्ट एशियन रीजन है ये, या फिर जो साउथ एशिया रीजन है, या फिर India की जो नॉर्दर्न बेल्ट है, तो ये कुछ एरिया जो हमें देखने को मिल सकती हैं कि these cities will come under the stringent, these laws will come under the most polluted cities in the world. और अगर हम देखें आप जिस तरीके की चेंजेस हुए हैं India में, आप देख सकते हैं कि जो ये पहले दिल्ली था वो दिल्ली अभी आपको ये देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जिस, जिस तरीके के चेंजेस हुए हैं, जिस तरीके के पॉल्यूशंस, अ, इन्हें कंट्रीब्यूट किया है in terms of the mortality rate, in, in terms of you know destroying the property, in terms of taking toll of the, uh, exchequer of the government of India. तो ये सब चीज़ें जो है इसके चलते यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ India ने यहाँ पे बहुत सारे यू नो मेजर्स उठाए हैं, लेकिन WHO का ये जो, अ, यहाँ पे जो लॉज लेके आया है इससे हमें देखने को मिलेगा कि majority of the you know government all over the world will take the major you know the sum of the harsh, uh, decision to cope up with the air pollution. इसके बाद अगर देखें मैं स्टडी जो कि, कहता है कि अराउंड 8.3 मिलियन पीपल जो है पूरे साल में यहाँ पे पॉल्यूशन से डेथ होती है, और इसमें जो सबसे ज़्यादा होती है India में अराउंड 2.3 मिलियन। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। इसके बाद India के बाद चाइना हो गया, नाइजीरिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, पाकिस्तान हो गया। तो यहाँ पे आप मेजोरिटी अब देख सकते हैं कि साउथ एशियन रीजन भी है, जैसे कि पाकिस्तान हो गया, India हो गया। यहाँ पे, अ, पॉल्यूशन की जो concentration है या फिर जो ले-, pollutants हैं वो कहीं ना कहीं ज़्यादा है। और चाइना में भी इसी के चलते हमें देखने को मिल रहा है कि एशियन रीजन में specially the number of peoples getting killed by the pollution is more as compare to the any other, uh, continents. इसके बाद अगर हम देखें इसका क्वेश्चन ये भी उठता है कि ये जो न्यू पॉल्यूशन पैरामीटर है उसका मीनिंग क्या होगा। तो देखिए मैंने आपको सबसे पहले बताया कि जो क्राइटेरिया है उसके चलते क्या हो सकता है कि majority of the Indian cities will come under the polluted area और polluted सिटी, अ, सिटीज। और ये जो न्यू air quality guideline है इससे क्या होगा कि India जो है एक पॉल्यूशन जोन या polluted zone for majority of the cities और पूरे साल तक हमें देखने को मिल सकता है। और इसके बाद south Asian region specially India और जो कॉन्टिनेंट्स हैं इसमें कि, अ, pollutants लेवल जो concentration है कहीं ना कहीं ज़्यादा होती है as compare to any other. और स्पेशली अगर हम देखें, अ, जिस तरीके के India में WHO ने पहले भी कहा है कि जो pollutants हैं उसकी concentration एक रिकमेंडेड लेवल्स के ऊपर है कहीं ना कहीं 17 टाइम्स तक WHO ने कई बार कहा है। उससे क्या होगा कि अब ये पैरामीटर से गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर आएगा और government you know go for can go for the taking the harshest of decision to curb the air pollution. तो ये हमें आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। So I really hope you guys have understood this whole concept. So that's it for today. Thank you as always for joining.